गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं दीपा रावत आज आपके लिए लेके आई हूँ क्लास नाइन्थ की मैथ्स चैप्टर सेवन त्रिभुज प्रश्नावली 7.1 प्रश्नावली सात दशमलव एक। आज हम इसमें करने वाले हैं question number seven and question number eight. तो आइए समझते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन को। बच्चों क्वेश्चन नंबर सेवन में दिया है आपको ए बी एक रेखाखंड है, आपको दिख रहा है जैसे फिगर में डायग्राम आकृति में आपको दिख रहा है ए बी क्या है, एक रेखाखंड है, एक लाइन है और P इसका मध्य बिंदु है और P इसका क्या है, मध्य बिंदु है, यानी कि सेंटर पॉइंट है, ये वाले डिस्टेंस इस डिस्टेंस के बराबर होगी, ठीक है। और D और E रेखाखंड ए बी के एक ही ओर स्थित दो बिंदु इस प्रकार हैं, D और E इस रेखाखंड के एक ही ओर यानी कि एक ही साइड में स्थित बिंदु ये इस प्रकार हैं कि इनसे जो कोण बन रहा है, कौन से कोण इनसे बन रहे हैं, एक कोण बन रहा है इनसे B A D, B A D, B A D, ये वाला कोण ये वाला बन रहा है ना, ये वाला कोण बी ए डी बराबर है किसके, ए बी ई के, ए बी ई के, इसके बराबर, ये वाला कोण इसके बराबर इसमें बन रहा है, ठीक है। और E P A, E P A, E P A ये वाला कोण बराबर है किस वाले कोण के, डी पी बी के, ये डबल दिख रहे हैं आपको, डबल लाइनें खींची, ये वाला कोण इसके बराबर इसमें बन रहा है। तो आपको दर्शाना है कि त्रिभुज डी ए पी, त्रिभुज डी ए पी वाला जो त्रिभुज बना, ये वाला जो त्रिभुज बना है ये सर्वांगसम है किसके, ई बी पी के, ई बी पी के, इसके ये सर्वांगसम ये त्रिभुज है। और ए डी बराबर है बी ई के, ए डी बराबर है बी ई के, ए डी वाली लाइन ई बी के बराबर है, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं इसका हल। तो बच्चों जब आप इसका हल करते हैं तो सबसे पहले आपको वो चीज़ें लिखनी होती हैं कि जो इसमें पहले से दी होती हैं, जो हमें ज्ञात होती हैं। तो हमें ज्ञात क्या क्या है हम वो मेंशन कर लेते हैं। ज्ञात है हमें कि रेखाखंड ए बी, ए बी का मध्य बिंदु क्या है, पी है। ए बी एक रेखाखंड है जिसका मध्य बिंदु पी है, इसमें सारा लिखा है, ये सारी चीज़ें मैंने लिख दी हैं कि बी ए डी बराबर ए बी है और ई पी ए बराबर डी पी बी है, ठीक है। ये चीज़ें भी लिख ली हैं इसमें, कोण ई पी ए बराबर कोण डी पी बी है। आपको जो सिद्ध करना है आप उनको भी लिखिए। मैंने सिद्ध करने वाली जो चीज़ें लिखी हैं वो क्वेश्चन में भी दिए कि ये सिद्ध करना है, ये सिद्ध करना है, ये लिख दिया यहाँ पे। अब इसका जो प्रमाण है इसके लिए हम जो आगे प्रूफ का तरीका बढ़ रहे हैं आगे, वो हम कैसे बढ़ रहे हैं, देखो जहाँ से हम शुरू करने वाले हैं हमें सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि आपको क्या इसमें लाना है। डी A P D A P D A P वाला त्रिभुज सर्वांगसम बताना है आपने ई पी बी के, इस वाले त्रिभुज के। तो इस वाले त्रिभुज को जब हम पूरा करेंगे डी ए पी, तो इतना कोण तो हमें मालूम है ना, कोण कौन सा बचा है जो हमें नहीं मालूम, ये वाला कोण हमें नहीं मालूम, यानी कि ई पी डी हमें नहीं मालूम है। तो आप पहले वो चीज़ लिख लीजिए जो आपको मालूम है। तो हमें क्या मालूम है, A P E, A P E ये वाला कोण और डी पी बी, ये दोनों कोण क्या हैं, बराबर हैं, ये दोनों आपस में क्या हैं, ज्ञात हैं हमें, ये बराबर हैं। अब देखो मैंने बोला था इसमें ई पी डी ये छूट रहा है क्योंकि हमें तो त्रिभुज डी ए पी चाहिए ना, तो इस त्रिभुज को पूरा करने के लिए हमें ये वाला कोण चाहिए। तो मैंने क्या कर दिया कि दोनों और, क्योंकि जो भी हम प्रोसेस करते हैं, चाहे कोई चीज़ हम ऐड करते हैं चाहे कोई चीज़ हम सब्ट्रैक्ट करते हैं, वो हम दोनों और करते हैं, ठीक है। तो मैंने क्या कर लिया, दोनों और ई पी डी को जोड़ दिया, दोनों और मैंने एंगल कोण ई पी डी को जोड़ दिया। मैंने ई पी डी इधर भी जोड़ा और E P A P E plus E P D किया, डी पी बी था इसके साथ भी ई पी डी जोड़ दिया। जब मैंने इसको जोड़ा तो मुझे कौन सा कोण मिला, बड़ा वाला कोण मिल गया। पहले तो इतना था ना बच्चों ये, ठीक है। अब मैंने इसमें ये भी जोड़ दिया तो मेरे को अब ये पूरा कोण ये मिल गया, ए पी डी मिल गया। उसी ढंग से इधर से भी मेरे को क्या मिल गया, बी पी ई मिल गया। ऐसा हम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमें ये पूरा त्रिभुज लेना है, ठीक है, हम ऐसा इसलिए कर रहे हैं। जब आपने ये दोनों कोण अब क्या कर लिए, ये दोनों कोण ऐसे में करके क्या आ गए, बराबर आ गए दोनों तरफ। जब हमने ई पी डी जोड़ा ये दोनों कोण, इससे बड़ा कोण बन गया। अब हमें इन दोनों इन दोनों, ये जो ए पी डी त्रिभुज बना, ए पी डी जो त्रिभुज बना और ई बी पी जो त्रिभुज बना, इसको हमें क्या करना है, सर्वांग समरूप करना है। तो हम इन त्रिभुजों से आगे बढ़ेंगे तो यानी कि आपको पता है कि डी ए पी और ई पी बी इसमें ज्ञात है आपको। जब आपको डी ए पी और E E B E B P, D A P, D A P और ई पी बी आपको क्या है, ज्ञात है। ई पी बी आपको ये दोनों तो ज्ञात है कि भाई ये वाला ऐसे आ गए, ठीक है। ई पी बी बोलो चाहे बी पी ई बोलो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। बी आप इसको बी पी ई भी लिख सकते हैं क्योंकि ऊपर हमने क्या लिखा था, इसको बी पी ई। आपको ज्ञात है कि D A P E B P के बराबर है, ये हमें ज्ञात दिया है, ठीक है। उसी ढंग से आपको इन त्रिभुजों में क्या ज्ञात है कि ए बी ए पी डी और पी बी ई बी, ये भी अभी हमने हमने निकाला, ये भी हमें क्या हो गया है, ज्ञात हो चुका है, अभी अभी हमने ये ज्ञात किया, ठीक है। कैसे, ए पी डी ये वाला और पी बी पी ई ये वाला, ठीक है। अभी हमने ज्ञात किया था ऊपर, ये भी हमें इस त्रिभुज के लिए ज्ञात हो गया, इन दोनों त्रिभुजों में ये भी हमें ज्ञात है। और इन दोनों त्रिभुजों में अगली चीज़ क्या आ रही है बच्चों कि ए पी किसके बराबर है, बी पी के बराबर है, क्योंकि एक ऐसा बिंदु था इसका पी इसका मध्य बिंदु था, यानी कि वाले डिस्टेंस किसके वाले डिस्टेंस के बराबर आ गई, इस वाले डिस्टेंस के बराबर आ गई, इस वाले त्रिभुज की वाले डिस्टेंस और इस वाले त्रिभुज की ये वाले डिस्टेंस क्या आ गई, ये दोनों बराबर आ गई, ठीक है। तो यानी कि डी ए पी क्या हो गया, सर्वांगसम हो गया ई बी पी के कौन से नियम से। अब देखो ये कोण है ए, ये भी कोण है ए, और ये क्या है भुजा, यानी कि ए ए एस या ए एस ए नियम से ये दोनों क्या आ गए, बराबर आ गए। अब अगली चीज़ क्या है आपके पास, वही क्या प्रूव करना है आपको, ए डी बराबर बी ई, ए डी बराबर बी ई। तो ए डी बराबर बी ई, जब ये दोनों त्रिभुज सर्वांगसम प्रूव हो गए तो इनके जो संगत भाग होंगे वो भी क्या होंगे, बराबर होंगे। यानी कि हम कह सकते हैं कि सी पी सी टी से ये दोनों भी क्या आ गए आपके पास, बराबर आ गए हैं, ठीक है। अब करते हैं बच्चों question number eight. Question number eight में आपको दिया है एक समकोण त्रिभुज ए बी सी में, एक आपके पास एक समकोण त्रिभुज है, एक समकोण त्रिभुज ए बी सी में, एक समकोण त्रिभुज आपके पास ए बी सी, इसमें कोण सी समकोण है, यानी कि कोण जो इसमें सी है वो क्या है, समकोण है। कितने डिग्री का कोण बना रहा है, नब्बे डिग्री का। एम कर्ण ए बी का मध्य बिंदु है, जो एम है वो कर्ण जो ए बी है इसका क्या है, एक मध्य बिंदु है इसमें, यानी कि सेंटर पॉइंट है, हाइपोटेनस है, कर्ण है इस त्रिभुज के लिए, इसमें एम क्या है, मध्य बिंदु है। सी को एम से मिलाकर, सी को एम से मिलाकर इस प्रकार बढ़ाया गया है, ये आगे हमने इसको इस प्रकार बढ़ाया गया है कि डी एम बराबर सी एम आया, डी एम बराबर क्या आया, सी एम आ गया, ठीक है। बिंदु बिंदु डी को बिंदु बी से मिला दिया जाता है, फिर बिंदु डी को किससे मिला दिया जाता है, बिंदु बी से मिला दिया जाता है। तो आपको सिद्ध करना है, दर्शाने हैं क्या क्या चीज़ें आपको प्रूव करके लानी है कि ए एम सी, जो ए एम सी त्रिभुज है वो क्या है, सर्वांग सम है किसके त्रिभुज, बी एम डी के। एक आपको ये प्रूव करना है, एक आपको प्रूव करना है कि D B C, D B C यहाँ पे भी क्या बनने वाला है, एक समकोण बनने वाला है, ये भी आपको प्रूव करना है। अगली चीज़ आपको प्रूव करनी है कि D B C, D B C सर्वांग सम है ए सी बी के, और सी एम जो है, ये वाली जो सी एम डिस्टेंस है, ये हाफ डिस्टेंस है किसके, ए बी के, ठीक। तो आपको जो जो चीज़ें पहले जब हल करते हैं, आपको जो जो चीज़ें पहले ज्ञात रहती हैं आप सबसे पहले उनको लिख लीजिए। तो आपको ज्ञात क्या क्या है, मैंने सारी चीज़ें क्वेश्चन से ही लिख लिया कि एंगल सी पे क्या बन रहा है, समकोण बन रहा है, नाइन्टी डिग्री बन रहा है, डी एम सी एम के बराबर है, बराबर है, ए एम बी एम के बराबर है। जो आपको सिद्ध करनी है ये चारों चीज़ें, मैंने वो चारों चीज़ें दोबारा से मेंशन कर ली कि ये सिद्ध करनी है। अब आप इनको वन बाय वन करिए सॉल्व। सबसे पहला है हमारे पास कि हमें बताना है कि त्रिभुज ए एम सी सर्वांगसम है त्रिभुज बी एम डी के, ठीक है। तो आपने ए एम सी और बी एम डी में ऐसी चीज़ें ढूंढनी है कि जो इनको सर्वांगसम भी प्रूव करें। तो ए एम सी ये है आपका, ए एम सी त्रिभुज ये है और बी एम डी त्रिभुज आपका ये है। तो आप इन दोनों में क्या देखेंगे कि इनमें क्या है, एक तो इसमें ए एम बराबर क्या है, बी एम है, ये आपको ज्ञात है पहले से। उसी ढंग से आपके पास इस त्रिभुज में क्या है, जो इसका सी एम है वो किसके बराबर है, इसके डी एम के बराबर है, ये भी आपको ज्ञात है, मैंने उनको डबल लाइन से दिखा दिया है। और आप देखेंगे कि ये वाला कोण किसके बराबर होने वाला है, इस वाले कोण के बराबर होने वाला है। क्यों? क्योंकि कैसे कोण है, शीर्ष विमुख कोण है। दो लाइनें जब काटती हैं तो उनके ये वाले कोण क्या कोण कहलाते हैं, शीर्ष विमुख कोण कहलाते हैं, ठीक है। तो ये शीर्ष विमुख कोण से भी बराबर आ गए, तो ये सर्वांगसम प्रूव हो गया किससे, ये देखो ये एस एस ए, यानी कि एस ए एस रूल, ये भुजा हो गई, ये भी भुजा हो गई, ये कोण हो गया, है ना। तो एस ए एस रूल से ये दोनों त्रिभुज क्या हो गए, सर्वांगसम प्रूफ हो गए। पहला पार्ट हमारा ओवर हो गया। अब देखिए बच्चों, इसका सेकंड पार्ट है कि D B C, D B C क्या है, एक समकोण है। यहाँ पे समकोण मीन्स यहाँ पे 90 डिग्री ये बना रहा है, हमें ये बताना है, ठीक है, कि ये कितने डिग्री का बना रहा है, यहाँ पे 90 डिग्री का। तो भाई हम इसको डायरेक्टली 90 नहीं लिख सकते हैं, ये किन्हीं दो एंगलों का योग होगा, है ना। ये क्या होगा, किन्हीं दो एंगलों का योग होगा। तो हम इसको क्या कह सकते हैं कि ये 90 है। हम कैसे बोलेंगे इसको कि 90 है, क्योंकि आपको पता है कि एंगल सी पर जो एंगल सी पर जो कोण बन रहा है, आप यहाँ से शुरू करेंगे इसको कि एंगल सी पर जो कोण बन रहा है वो कितने डिग्री का बन रहा है भाई, हमें पता है 90 डिग्री का बन रहा है, है ना। तो यानी कि जब ये 90 डिग्री का कोण बन रहा है तो इसमें जो ये वाला एंगल होगा ना, ये वाला, ये वाला और ये वाला, इनका योग कितना आना चाहिए, इनका योग भी 90 आना चाहिए, क्योंकि जब ये ए बी सी एक त्रिभुज है उसमें तीनों कोणों का योग क्या होता है, 180 हो जाता है। जब 180 वो हो जाता है तो एक कोण तो आपको पहले ही 90 दे रखा है, तो बचे दो कोण, यानी कि उन दो कोणों का योग अब कितना आना चाहिए, 90 आना चाहिए, 90 90 तभी तो 180 होगा। तो दो कोण कौन से बचे हैं, वो दो कोण बचे हैं बच्चों आपके पास सी सी ए एम, एक ही वाला कोण हो जाएगा, ठीक है, और एक हो जाएगा आपके पास एम बी सी, ये वाला, ये वाला और ये वाला करके, ठीक है, ये वाला और ये वाला मिला के क्या आना चाहिए, 90 आना चाहिए। मैंने लिख दिया ये दोनों 90 हो गए क्योंकि ऑलरेडी 90 है, तो 90 90 तभी तो 180 हुआ होगा, ठीक है। अब मैं जो ये वाला है C A M, C A M जो है सी ए एम, अब मैं इसको ऐसे लिख सकती हूँ कि जो C A M, C A M, ठीक है, इसकी जगह मैं क्या लिख सकती हूँ, D B M, D B M, D B M, ये वाला कोण किसके बराबर होगा? इस वाले कोण के बराबर होगा। क्यों, कैसे कोण है ये? अल्टरनेट एंगल्स है ना, जब दो पैरेलल लाइंस रहती हैं तो ये कैसे कोण बन जाते हैं? अल्टरनेट कोण बन जाते हैं। अल्टरनेट मीन्स एकांतर कोण। तो सी ए एम की जगह में मैंने क्या लिख लिया? डी बी एम लिख लिया और एम बी सी को मैंने ऐसे ही रहने दिया। एम बी सी को मैं एज इट इज़ रहने दूंगी, इक्वल्स टू नाइन्टी वैसे ही। ऐसा क्यों किया मैंने, इसको डी बी एम क्यों लिखा? क्योंकि देखो डी बी एम और M B C, M B C तब डी बी एम और एम बी सी को जोड़ के ही तो नब्बे बन रहा है, तभी तो ये नब्बे आएगा, है ना। तो डी बी एम और एम बी सी को जोड़ के पूरा क्या बन गया? डी बी सी बन गया, जो कितना डिग्री आ गया आपके पास? नब्बे डिग्री का आ गया, ठीक है। तो यही हमें प्रूव करके ये लाना था, ठीक। नेक्स्ट चीज़ है बच्चों आपके पास प्रूव करने के लिए कि त्रिभुज D B C, D B C, त्रिभुज डी बी सी, ये वाला त्रिभुज सर्वांग सम है त्रिभुज ए सी बी के, ए सी बी के, ये दोनों त्रिभुजों को हमें डी बी सी और ए बी सी त्रिभुज को क्या बताना है? सर्वांग सम है। तो आप इन दोनों में सबसे पहले देखिए कि डी बी सी ये है और ए बी सी ये है, तो ये नहीं बी सी बी सी दोनों में कॉमन आ गई, तो उभयनिष्ठ भुजा हो गई इसकी, उभयनिष्ठ भुजा ये इसकी हो गई, ठीक है, ये हमने लिखा। फिर उसी ढंग से डी बी, जो इसकी डी बी है वो किसके बराबर है? ए सी के बराबर है। क्यों है डी बी ए सी के बराबर? डी बी जो इसका डी बी है वो ए सी के बराबर है। अभी हमने डी बी एम और ए एम सी को क्या प्रूव किया था? सर्वांगसम किया था, यानी कि इनके जो ये वाले पार्ट्स होंगे ये भी क्या हो जाएंगे? सी पी सी टी से बराबर हो जाएंगे, है ना। संगत पार्ट्स, संगत भुजाएं इसकी भी क्या हो जाएंगी? बराबर हो जाएंगी। तो ये, तो ये हमने सी पी सी टी से इनको लिख दिया, बराबर आ गया। अभी हमने फिर हमें पता था कि D B C, A C B के बराबर है, नाइन्टी डिग्री हमने अभी सिद्ध किया, तो ये वाला भी हमें कोण मिल गया, सब मिल गया। तो ये क्या हो गया, कौन सा नियम हो गया ये? एस एस ए, यानी कि ये कौन से नियम से? एस ए एस रूल, सर्वांगसम नियम से ये क्या हो गया? सर्वांगसम प्रूव हो गया। ये तो हो रही इसकी थर्ड पार्ट की बात। अब करते हैं इसका फोर्थ पार्ट। फोर्थ पार्ट में है इसका कि जो सी एम है, जो सी एम है ना वो क्या है? हाफ डिस्टेंस किसके है? ए बी के। जो सी एम है वो तो अभी तक पता ही था हमें कि हाफ डिस्टेंस डी सी के, लेकिन अभी हमें क्या लाना है? सी एम क्या है? ये हाफ ऑफ क्या है? ए बी के हाफ है। तो आपने अभी देखा कि ये वाला हमने सर्वांगसम प्रूव किया, ठीक है। जब हमने ये सर्वांगसम प्रूव किया, डी बी सी सर्वांगसम ए सी बी जब हमने किया, तो हम ये कह सकते हैं कि जो इसका डी सी है वो किसके बराबर है? ए सी के बराबर है। जो इसका डी सी है वो किसके बराबर है? ए बी के बराबर है। जब हमने त्रिभुज सर्वांगसम प्रूव कर लिया तो इसका भाई डी सी जो होगा वो ए बी के बराबर होगा। तो अब हम क्या करेंगे, डी सी के आगे भी हाफ कर लेंगे, क्योंकि हमें तो हाफ चाहिए क्वेश्चन में। तो इसका डी सी का भी मैंने हाफ लिख लिया, हाफ डी सी, इसका मैंने क्या कर लिया, हाफ ए बी। तो जो डी सी का हाफ है वो कितना हो जाएगा? डी सी का हाफ सी एम हो जाएगा। डी सी का हाफ क्या है? सी एम है ना, सी एम आ गया। और ए बी का हाफ क्या आ गया?
ए एम आ गया तो मेरे को यहीं तक करना है इसको, ठीक है? आगे ए एम तक नहीं लाना है इसको। मैं केवल इसकी जगह में हाफ़ डी सी की जगह में सी एम लिखने वाली हूँ और हाफ़ ए बी को एज इट इज़ रहने वाली हूँ, क्योंकि मुझे क्वेश्चन में ए एम नहीं चाहिए, मुझे हाफ़ ए बी ही चाहिए, जबकि हाफ़ ए बी का मान ए एम है, ठीक है? तो आपको इतना ही करना है। तो ये क्या आ गया आपका? बराबर आ गया C M equals to half of A B तो ये आपको प्रूव करके लाना था। तो बच्चों, ये कुल मिला के टोटली प्रैक्टिस बेस्ड क्वेश्चन है। आप इनको जितना प्रैक्टिस कीजिएगा, उतना आप इसमें एक्सपर्टाइज होंगे, ओके?